हेलो दोस्तों, साथ है आपका DMarketing Wall, मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है cheapest WordPress hosting. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही कमाल का और सस्ता WordPress hosting बताने वाला हूं और साथ में आपको एक डिस्काउंट लिंक भी दूंगा जो कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और डायरेक्टली जाके अगर आप उस लिंक के थ्रू परचेस करते हैं तो आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट और साथ में आपकी जो रिन्यूअल प्राइस रहेगी वो आज आप जो भी प्राइस में खरीदोगे ना उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल हो जाएगा, आपको डबल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है गाइस, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी का चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए डिस्काउंट लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर जो कि है होस्टिंगर। अब गाइस डिस्काउंट लिंक के थ्रू आपको क्या बेनिफिट्स मिलेगा मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले देखो, अगर आप हमारे लिंक के थ्रू जाके परचेस करते हो आपको मिलेगा 80% डिस्काउंट। और इसके अलावा जब भी आप रिन्यू कराओगे, भले एक साल, दो साल या चार साल बाद, आप जिस प्राइस में आज खरीदोगे आपका रिन्यूअल उसी प्राइस में होगा। जो वेबसाइट पे दिखा रहे हैं उस प्राइस में आपका रिन्यूअल नहीं होगा। ठीक है, बता देता हूं मैं आपको। ये देखिए, अगर आप आज के रेट में परचेस करते हो one thirty nine rupees per month में, तो आपका रिन्यूअल भी one thirty nine rupees per month में होगा। अगर आप हमारे लिंक के थ्रू नहीं लोगे तो आपको two forty nine rupees per month देना पड़ेगा जब आप रिन्यू करते हो तो। ठीक है, तो ये इस, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो अगर आप डिस्काउंट लिंक से लोगे तो आपको ये दो फायदे होंगे। इसके अलावा प्लस थ्री मंथ्स फ्री भी आपको मिलेगा, जो कि आप डेफिनेटली चार साल के लेते हो तो चार साल में अड़तालीस महीने होते हैं, अड़तालीस महीने के साथ आपको तीन महीने और मिलेंगे, यानी कि इक्यावन महीने की आपको होस्टिंग मिल जाएगी। तो ये हम कह सकते हैं कि तीन बेनिफिट्स आपको हमारे लिंक के थ्रू मिल सकता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं cheapest WordPress hosting. अब देखो, cheapest WordPress hosting बोलने का सबसे एक बड़ा रीजन है वो ये है कि होस्टिंगर पे आपको WordPress hosting वेब होस्टिंग के प्राइस पर मिलता है। नॉर्मली क्या होता है, वेब होस्टिंग की जो भी प्राइस रहती है उससे कम से कम, मतलब आप ये मान के चलो डबल तो नहीं कह सकते, जैसे अगर मान लो कि सौ रुपए की वेब होस्टिंग है तो WordPress hosting रहेगा एक सौ अस्सी रुपए का। ठीक है, कुछ इस तरीके का हिसाब चलता है, है ना। तो वैसे ही यहां पर हर होस्टिंग कंपनी ऐसे करती है, लेकिन होस्टिंगर का फाउंडेशन स्ट्रांग होने की वजह से WordPress hosting जो है आपको वेब होस्टिंग के प्राइस में मिल जाती है और WordPress hosting के सारे पावर्स के साथ। क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या चीजें हैं, सब इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको होस्टिंगर ही क्यों चुनना है। गाइस देखो, होस्टिंगर को लेने का एक बहुत बड़ा रीजन है कि 20 साल से मार्केट लीडर है वो होस्टिंगर, ठीक है, और ये चीज हमेशा से उन्होंने मेंटेन किया है, हमेशा से बढ़िया सर्विस दिया है, बड़ा से बढ़िया सपोर्ट मिला है, सब कुछ आपको होस्टिंगर मिलता है। और लेटेस्ट जो हमारे केस स्टडीज है वो इतने कमाल के रहे, जो मैंने दूसरे वीडियोस में शेयर किया था आपके साथ, मेरे केस स्टडीज जो है पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखे तो आप देख सकते हो। उसमें मैंने अपना केस स्टडीज आपके साथ शेयर किया था कि होस्टिंगर में माइग्रेट करने के बाद क्या-क्या फायदे हुए हमें, ठीक है, हमारे क्लाइंट्स को क्या फायदे हुए, ठीक है, ज्यादातर क्लाइंट्स को कितना अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिलेगा वेबसाइट की ट्रैफिक में, ठीक है, ये सब चीजें मैंने आपको पहले के वीडियोस में बताई हुई है। तो फिर से आज इस वीडियो में तो नहीं बात करेंगे, इस वीडियो में आपको बता देता हूं यहाँ पे जो रिव्यू है बाकी लोगों का, जो ओवरऑल जितने भी कस्टमर है होस्टिंगर के, उन सबके क्या रिव्यूज है हम देख लेते हैं। ये देखो यहाँ पे ट्रस्ट पायलट पे 4.6 है, गूगल पे 4.1 4.8 है, होस्ट एडवाइस 4.6 है और वेब वेब डब्ल्यूपी बिगिनर्स पे 4.7 है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जो ट्रस्ट करता हूँ वो करता हूँ होस्ट एडवाइस पे, कि होस्ट एडवाइस पे जो भी रिव्यू रहेगा वो सही रहेगा, क्योंकि होस्ट एडवाइस पे दो चीजें हैं। एक तो ये कि होस्ट एडवाइस एक ऐसी वेबसाइट में जिसमें सिर्फ और सिर्फ होस्टिंग कंपनीज के रिव्यूज डाले जाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज ये कि यहाँ पे एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू नहीं डाल सकता, चाहे अच्छे डाले या खराब डाले, तो इसलिए भरोसा बनता है होस्ट एडवाइस पे। बाकी ट्रस्ट पायलट पे भी आप कुछ हद तक ट्रस्ट कर सकते हो। डब्ल्यूपी बिगिनर्स और जो गूगल है, डब्ल्यूपी बिगिनर्स का मुझे इतना आइडिया नहीं है। गूगल की अगर बात करें तो एक बंदा एक से ज्यादा खराब भी डाल सकता है, अच्छे भी डाल सकता है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें गूगल पे होती है। तो इसलिए मैं ये देखता हूं कि सबसे पहले मेरे यहाँ जो कोशिश ये रहती है कि मैं सभी पे रिव्यूज चेक कर लेता हूं कि क्या क्या है। अगर मान लो कि सभी में 4.5 से ऊपर है तब तो फिर आगे रिसर्च करने की जरूरत ही नहीं है, क्लियर है कि होस्टिंग कंपनी बहुत ही कमाल की है। लेकिन अगर मान लो कि थोड़ा सा मामला थोड़ा डामाडोल लगे, अगर आपको जैसे कि ट्रस्ट पायलट पे 2.0 है, गूगल पे 4.5 है, होस्ट एडवाइस पे 2.5 है, या फिर डब्ल्यू बिगिनर्स पे 4.5 या कुछ भी ऐसा लगे आपको, तो आपको कहीं ना कहीं सोचने की जरूरत है कि ऐसा क्यों है, गूगल पे इतना ज्यादा कैसे है, डब्ल्यू बिगिनर्स पे ज्यादा कैसे है और होस्ट एडवाइस और ट्रस्ट पायलट पे कम कैसे, ये चीज देखने की जरूरत है। अगर ऐसा है तो आपको प्रॉपरली जाके रिव्यूज पढ़ के चेक कर लेना चाहिए, तो आपको क्लियर होगा कि ओके ये प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये चीज यहां पर देखने को नहीं मिलती, यहाँ पे सभी जगहों पर आपको अच्छे रिव्यूज देखने को मिल जाते हैं। अब देख लेते हैं कि सर्वर्स कहाँ कहाँ है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी होस्टिंग को खरीदने से पहले उनका सर्वर देखना बहुत जरूरी है कि कहाँ पर अवेलेबल है सर्वर्स, ठीक है। तो आ जाते हैं नीचे, यहीं कहीं होना चाहिए सर्वर्स। चलो यहाँ पे देख लेते हैं, शायद हमने ऊपर मिस कर दिया। ओके, ये होम पेज नहीं है, होम पेज पे आ जाते हैं हम। अब देख लेते हैं, ये रहा। तो ये है इसके सर्वर्स, यूएसए, यूनाइटेड किंगडम यानी UK, France, India, Singapore, Brazil, Lithuania and Netherlands, ठीक है। इन देशों में इनके सर्वर्स है। और एग्जैक्टली सर्वर्स कहाँ है अगर आपको ये जानना है तो डेफिनेटली आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। हमें होस्ट एडवाइस की साइट पे जाना चाहिए, क्योंकि होस्ट एडवाइस एक बहुत ही सही जगह है ये चेक करने के लिए कि कहाँ कहाँ सर्वर्स है, क्या रिव्यूज है, ये सब चीजें देखने के लिए सबसे बढ़िया जगह होस्ट एडवाइस है। मैं हमेशा एक बार इस साइट पे विजिट जरूर करता हूँ कोई भी होस्टिंग परचेस करने से पहले। अब ऐसा नहीं है कि मैं होस्टिंगर से ही होस्टिंग लेता हूँ, मेरे पास 10, 15, 20 होस्टिंग कंपनी से होस्टिंग हमेशा रहती है, ये चेक करने के लिए कि कौन सी होस्टिंग कंपनी इस साल में बढ़िया परफॉर्म कर रही है, कौन सी होस्टिंग कंपनी ने क्या बदलाव किए, ये सब चीज देखने के लिए 15-20 होस्टिंग कंपनी के साथ हम एक साथ चलते ही चलते हैं, ठीक है, ताकि अगर किसी में भी कोई इंप्रूवमेंट आए हम अपने साइट को माइग्रेट कर लें, ठीक है। तो ये चीज हम हमेशा देखते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर देख सकते हो Vilnius, Dallas, Mumbai, Singapore, Sao Paulo, Paris, Amsterdam, London और जकार्ता, ठीक है। ये एग्जैक्टली वो सिटीज है जहां पर सर्वर्स है होस्टिंगर के, ठीक है। चलो अब ये हो गई बात, अब चलते हैं वापस यहाँ पे, अब बात कर लेते हैं प्लान्स के बारे में, ठीक है। अगर आपने अभी तक कभी होस्टिंगर से होस्टिंग नहीं लिया है तो कैसे लेते हैं, मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है, आपको यूट्यूब पे चेक करना how to buy WordPress hosting from Hostinger, और आपको ये वीडियो मिलेगा फर्स्ट नंबर पे how to buy WordPress hosting from Hostinger. ये हमारा वीडियो है, दो महीने पहले अपलोड किया था, 776 व्यूज है इस पे, आप इस वीडियो को देख सकते हो और इसको देख के आप प्रॉपरली खरीद सकते हो कोई भी होस्टिंग। और मैंने यहाँ पर आपको होस्टिंगर का WordPress hosting में से बिजनेस प्लान खरीद के दिखाया है, पूरा डैशबोर्ड, हर एक चीज प्रॉपरली बताया हुआ मैंने इस वीडियो में। अगर आप इस वीडियो को देखो सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैं वो सारी चीजें यहाँ पर आपको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखा है। ओके, तो चलो अब प्लान थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। अब आते हैं WordPress hosting में। अब प्राइसिंग बिल्कुल सेम है, यहाँ पर मेनली दो प्लान है, प्रीमियम और बिजनेस। क्लाउड स्टार्टअप अभी हमें नहीं जाना है क्योंकि ये बात की बात है, एक साल दो साल या तीन साल बाद जब भी आप अपग्रेड करने का जब आपका टाइम आएगा ना तब की बात है, ठीक है। अगर आप क्लाउड स्टार्टअप डायरेक्टली लेना चाह रहे हो या आपको लगता है कि ठीक है मुझे क्लाउड स्टार्टअप ही लेना है, सबसे बढ़िया चीज चाहिए मुझे पहले ही, तो आप वो चीज ले सकते हो। क्योंकि क्लाउड स्टार्टअप बढ़िया इसलिए कि इन द सेंस कि आपका अगर ट्रैफिक बहुत ज्यादा आ रहा है, एक बिगिनर के लिए क्लाउड होस्टिंग का कोई काम नहीं है, है ना। अगर आपको पता है कि आपका बहुत गजब ट्रैफिक आने वाला है, आप कुछ काम ऐसा करने वाले हो कि गजब ट्रैफिक आने वाला है, तो उस केस में आप क्लाउड होस्टिंग पहले ही ले सकते हो, मैं मना नहीं करूंगा उस चीज के लिए। लेकिन अगर आप एक बिगिनर है तो ज्यादातर केस में शुरू के तीन चार महीने तक तो जरूरत पड़ती नहीं है। मतलब तीन चार महीने वो बता रहा हूं कि आप वायरल हो जाओ, वो बोल रहा हूं मैं। बाकी तो एक साल में भी आपको, या एक साल या दो साल में भी आपको कभी जरूरत नहीं पड़ने वाली क्लाउड होस्टिंग की। अगर मान लो कि आपने एक वेबसाइट बनाया, वो आपने बनाया दो महीने में तीन महीने में, अगर वो वायरल चला गया है ना, तो वायरल चला गया तो उस केस में हो सकता है कि आपका ट्रैफिक जो है उसके बाद जो ट्रैफिक आपके साइट पे आएगी वो क्लाउड होस्टिंग में आप हैंडल करोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, है ना। तो वो, वो एक एडिशनल ऑप्शन रहता है जो कि आप बाद में चूज कर सकते हो। फिलहाल के लिए बिगिनर्स हो चाहे एक्सपीरियंस हो, आपके लिए सबसे बढ़िया होस्टिंग प्रीमियम और बिजनेस है, ठीक है। अब प्रीमियम प्लान और बिजनेस प्लान में से कौन सा लें, ठीक है। अब ये बहुत सोच समझ के लेने की जरूरत है क्योंकि यहां पर आ, पैसे बचाने की बातें भी हैं और कहने का मतलब एक तरह से परफॉर्मेंस की बातें भी हैं, तो दोनों चीजें हैं, तो ध्यान से सुनना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अब क्या है, प्रीमियम प्लान आपको मिलता है one thirty nine rupees per month में और बिजनेस प्लान आपको मिलता है two forty nine rupees per month में। दोनों में आपको प्लस थ्री मंथ्स की होस्टिंग मिल जाती है, दोनों में आपको फ्री डोमेन मिल जाता है, ठीक है। अब प्रीमियम प्लान में कहूंगा कि एकदम बिगिनर्स के लिए, एकदम बिगिनर्स के लिए, ऐसा नहीं है कि एक्सपीरियंस लोग इसे यूज नहीं कर सकते, एक्सपीरियंस लोगों को मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, ऐसा बोलूंगा मैं, ये ज्यादा सही होगा कहना। एक्सपीरियंस लोग भी प्रीमियम प्लान ले सकते हैं, काफी बढ़िया प्लान है ये, ठीक है। आपकी जरूरत की सारी चीजें यहां मिल जाती है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन बिगिनर्स के लिए है, है ना। उसके कुछ रीजन से मैं आपको आगे बताऊंगा। गाइज सबसे पहली चीज, प्रीमियम प्लान बिगिनर्स का मतलब ये नहीं है कि जो बंदा पहली बार होस्टिंग लेने आ रहा है उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, उनकी बात कर रहा हूं। बिगिनर्स का मतलब क्या होता है, जो पहली बार होस्टिंग लेने आ रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं कि वो ऐसे लोग जिनको पता नहीं है कि वो कितना टाइम दे पाएंगे डेली अपने ब्लॉग पर, अपने बिजनेस वेबसाइट पर या फिर अपने ई कॉमर्स वेबसाइट, जो भी पर्पस के लिए आप होस्टिंग ले रहे हो उस वेबसाइट पर आप कितना टाइम दे पाओगे हर रोज, अगर ये आपको नहीं पता है तो ऐसे में आप बिगिनर कहलाओगे।
है ना। मैं ये कह रहा हूं, मैं ना तो बजट की बात कर रहा हूं, ठीक है। देखो डेफिनेटली cheapest WordPress hosting है, ये तो है ही है, डेफिनेटली हमारा टाइटल यही है, लेकिन फिर भी मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बजट की कमी होगी, आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे, ये सब चीजें नहीं बोल रहा हूं मैं, ठीक है। अपने बिजनेस के लिए हर कोई अफोर्ड कर सकता है, है ना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आपको ये देखना है कि क्या आप डेली टाइम निकाल पाओगे उस पर काम करने के लिए, है ना। अगर आप टाइम नहीं, नहीं निकाल पाओगे तो ये वैसी बात है कि आप शॉपिंग मॉल में गए और एक ऐसी चीज लेकर आ गए जिसकी आपको जरूरत ही नहीं थी, है ना। तो या फिर आप एक ऐसी चीज लेकर आ गए जिसका सस्ता वाला वर्जन भी अवेलेबल था लेकिन आप महंगा वाला लेकर आ गए, है ना, आपका तो इतना यूसेज ही नहीं है। ओके, तो ये चीज आपको देखना है। तो अब यहां पे उस केस में अगर आप देखोगे तो प्रीमियम प्लान आपको लेना चाहिए, क्योंकि ये आपके पैसे ज्यादा बचाता है। और जब आपको लगे कि ओके अब मेरे साइट पे ट्रैफिक आ रहा है, अब मैं डेली काम करने लग गया हूं, तो आप अपग्रेड कर सकते हो आप बिजनेस प्लान में, जब चाहे तब आप अपग्रेड कर सकते हो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आपको ये देखना है अगर आप डेली कम से कम एक घंटे का भी टाइम दे सकते हो ना अपना, आप भले एक स्कूल में पढ़ रहे होंगे, आप कॉलेज में पढ़ रहे होंगे, आप जॉब कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी अगर आप डेली एक घंटा भी अगर टाइम दे सकते हो तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप बिजनेस प्लान लो। इसका सबसे बड़ा रीजन है गाइस कि यहां पर आपको मिलता है फ्री सीडीएन, ठीक है। अब ये जो सीडीएन है ये फ्री में आपको मिल रहा है, लेकिन फ्री सीडीएन नहीं, ये प्रीमियम सीडीएन है जो कि आपको फ्री में दिया जा रहा है, है ना। तो सीडीएन होने की वजह से आपकी वेबसाइट की स्पीड 25 गुना डायरेक्टली बढ़ जाती है, सिर्फ और सिर्फ सीडीएन की वजह से। बाकी बड़ा वाला प्लान है तो 5x परफॉर्मेंस तो ये ऑटोमेटिक खुद से दे भी रहा है अलग से, और एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज होने की वजह से स्टोरेज भी इस वाले से ज्यादा फास्ट है। ये एसएसडी स्टोरेज है, ठीक है, जो कि डेफिनेटली फास्ट है, पुराना जो एचडीडी स्टोरेज था उससे तो ये फास्ट है ही, लेकिन इससे भी ज्यादा फास्ट है एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, तो उस वजह से भी स्पीड बढ़ेगी। इस प्लान की स्पीड ऑटोमेटिकली वैसे भी 5x है, मतलब 5 गुना ज्यादा है, और ऊपर से सीडीएन होने की वजह से 25 गुना और ज्यादा बढ़ जाएगी। तो इस सिर्फ और सिर्फ इस सीडीएन की वजह से मैं आपको बोल रहा हूं कि बिजनेस प्लान बेटर है, ठीक है। अब ये हो गई बात उन लोगों के लिए जो कम से कम एक घंटा डेली टाइम दे सकते हो, वो ये वाला प्लान ले सकते हैं, और जिनको पता नहीं है कि वो डेली टाइम कितना टाइम है वो ये वाला प्लान ले सकते हैं, ठीक है। अब बाकी चीजें बता दी मैंने आपको, दोनों ही केस में आपको 100 वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। इसमें स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस है, इसमें इंक्रीज परफॉर्मेंस है 5x का, और इसमें हंड्रेड जीबी एसएसडी स्टोरेज, इसमें टू हंड्रेड जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, इसमें वीकली बैकअप मिलेगा, यहाँ पर डेली बैकअप मिल जाएंगे आपको, यहाँ पर फ्री ईमेल मिलेगा, यहाँ पर फ्री ईमेल, यहाँ पर अनलिमिटेड एसएसएल, यहाँ पर भी अनलिमिटेड एसएसएल, यहाँ पर अनलिमिटेड बैंडविड्थ यहाँ पर भी मिलेगा, फ्री डोमेन यहाँ पर भी मिलेगा, फ्री सीडीएन आपको यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको मिलता है। डेडिकेटेड आईपी की जरूरत नहीं है, है ना। डेडिकेटेड आईपी के लिए आपको छह सौ रुपए सात सौ रुपए खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है क्लाउड होस्टिंग, ठीक है। बाकी अगर आप कोई चीज और चीज देखते हो तो वो एक अलग बात है, लेकिन डेडिकेटेड आईपी के लिए आपको कम, मतलब पक्की बात है, नहीं जरूरत है ही नहीं आपको, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बाद अगर हम नीचे आए इस प्लान में तो यहाँ पर आपको मिल जाता है स्टेजिंग टूल।
जिससे आपको अपने वेबसाइट को कभी अंडर मेंटेनेंस मोड में नहीं डालना पड़ेगा। अगर आपको अपने साइट का कभी भी डिजाइन चेंज करना है तो आप अपने साइट को स्टेजिंग टूल में ले जाओ, वहां पर अपने साइट की कॉपी बना लो, कॉपी के अंदर अपना नया डिजाइन चेंज करो, तब तक आपकी पुरानी वाली कॉपी चलती रहेगी, ठीक है, मतलब वेबसाइट लाइव रहेगा, जो बिजनेस आपको चलना है वो चलता रहेगा, कहीं कोई रुकावट नहीं आएगी। जैसे ही आपके कॉपी वाले वेबसाइट पे डिजाइन, नया डिजाइन रेडी हो जाएगा, तब पुराने वाले को नए वाले से रिप्लेस कर लो, ठीक है। बस आपको कभी भी अपने साइट को अंडर मेंटेनेंस मोड में नहीं डालना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट कैशे, इससे वेबसाइट की स्पीड थोड़ी सी और इंप्रूव होती है। ऑन डिमांड बैकअप, ठीक है, मतलब सो सो है, मतलब इतना कोई रिक्वायर्ड चीज नहीं है। लेकिन वर्डप्रेस एआई टूल्स, ये बहुत कमाल की चीज है। आज के डेट में एआई हमारा बहुत टाइम बचाता है, तो यहां पर आपको एआई टूल्स जब फ्री में मिल रहे हैं तो आपको डेफिनेटली लेना चाहिए। ये मैं मेरी रिकमेंडेशन है, देखो फिर से मैं कह रहा हूं, मेरी रिकमेंडेशन है हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी इस पर देना कि आप कितना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो तो, तो आप बिजनेस वाला प्लान ले सकते हो, ठीक है। अब एनहांस डीडीओएस प्रोटेक्शन यहाँ पे मिलता है, यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड डीडीओएस प्रोटेक्शन मिलता है, लेकिन इसको इतना ध्यान से देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखो डीडीओएस प्रोटेक्शन की बात भी तब आती है जब आपकी साइट पे अच्छा खासा ट्रैफिक आता है, आपकी साइट पॉपुलर हो जाती है, तब जो है लोग आपकी साइट पे अटैक्स करते हैं। अटैक्स क्या करते हैं? बहुत ट्रैफिक भेजते हैं। तो बहुत ट्रैफिक से क्या होता है कि आपका साइट का सर्वर क्रैश करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो उस चीज से बचने के लिए डीडीओएस प्रोटेक्शन होता है, तो वो काफी आगे की बात है। आपकी साइट जब एकदम नई नई होगी उस पर कोई अटैक नहीं करने वाला, तीन चार पांच साल तक तो आपकी साइट में कोई अटैक करेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसलिए कोई लोड लेने वाली बात नहीं है। देखो मेन चीजें बता रहा हूं, मेन चीजों में आपका सबसे मेन आता है सीडीएन और इसके बाद आता है स्टेजिंग टूल और ऑब्जेक्ट कैशे, ठीक है। ये तीन चीजों की वजह से मैं आपको कह रहा हूं कि आपको बिजनेस वाला प्लान लेना चाहिए। बाकी प्रीमियम प्लान में कोई कमी नहीं है, है ना। बाकी सारी होस्टिंग कंपनियों के जैसा ये प्रीमियम प्लान चलेगा, बस ये प्लान जब आप लेते हो तो बाकी सारे होस्टिंग कंपनी से हटके हो जाएगा, सीडीएन आपको मिल जाएगा और आपकी साइट एकदम टोटली एकदम डिफरेंट लेवल पर रैंक होगी। मतलब स्पीड बढ़ेगा तो गूगल का रैंकिंग फैक्टर क्या है, जिस वेबसाइट की स्पीड अच्छी है उसको टॉप पे रैंक करेंगे, और जब रैंक करेंगे तो क्या होगा, ट्रैफिक ज्यादा आएगा डेफिनेटली। तो इसी चीज के लिए तो हम वेबसाइट बना रहे हैं, ब्लॉग बना रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो इसी के लिए तो कर रहे हैं, तो ट्रैफिक आना चाहिए, है ना। तो वो ट्रैफिक के लिए सीधा सीधा इसका पावर काम आता है हमें, ठीक है। तो ये चीजें थी। बाकी देखो होस्टिंगर से आप क्लाउड होस्टिंग ले सकते हो, वीपीएस ले सकते हो, वेब होस्टिंग ले सकते हो, WordPress hosting ले सकते हो, डोमेन ले सकते हो, सारी चीजें, वेबसाइट बिल्डर, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो आपको देखना है कि आपको क्या लेना है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने का कोशिश करूंगा। अगर मुझे एडिटिंग करने के बाद अगर मुझे याद रहा तो मैं इस वीडियो का लिंक आपको दे दूंगा, नहीं दिया इनकेस किसी वजह से तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो how to buy WordPress hosting from Hostinger, आपको ये वीडियो का वीडियो मिल जाएगा, यहाँ पर आप इस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। कभी भी कोई भी होस्टिंग लेते वक्त हमेशा रिव्यूज चेक कर लेना होस्ट एडवाइस पे, और साइट पे भी रिव्यूज होते ही है, जैसे होस्टिंग करने दिया है वैसे ही साइट पे भी रिव्यूज होते ही, तो आप इनको चेक कर सकते हो, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, रिन्यूअल पे आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं देना है और 80% का डिस्काउंट मिलेगा और प्लस थ्री मंथ्स फ्री भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो उम्मीद है कि सारी चीजें क्लियर हो गई। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को शेयर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी तरीके की ऑफर्स जैसे कि वर्डप्रेस थीम्स हो गए, वर्डप्रेस प्लगइन्स हो गए और ईमेल मार्केटिंग टूल हो गए, एसईओ टूल्स हो गए, कीवर्ड रिसर्च टूल्स हो गए, इन सभी के डिस्काउंट लिंक हमारे पास है। जब जब हम शेयर करेंगे तो उसके नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियो है जो कि आपको जरूर देखना चाहिए, और अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।